Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आंवले का अचार। आंवले का अचार सर्दियों के मौसम में हर घर में बनता है, इसलिए आज मैं लेके आई हूँ आंवले का अचार बनाने की आसान रेसिपी। आंवले का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक के जी आंवला। ये आंवले कुछ पके हुए हैं, बहुत ज़्यादा कच्चे नहीं हैं। पहले हम आंवले को स्टीम करेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक बर्तन, जिसमें एक स्टीनर ऐड करूँगी। बर्तन में हमने हाफ लीटर करीब पानी ऐड किया है। अब मैं स्ट्रेनर के ऊपर आंवले को ऐड करूँगी। इसी तरह से मैं सभी आंवले को ऐड कर दूँगी। तो हमने हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया है, लेकिन जब पानी में बॉयल आ जाए फिर हम इसे मीडियम फ्लेम पर कर देंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे 20 मिनट तक पकाएंगे। 20 मिनट के बाद हम इसमें एक स्टिक से चेक करेंगे, आंवला अच्छे से पक चुका है। आंवले को हमें बस इतना ही पकाना है, मैं इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाऊंगी। आप देख सकते हैं आंवला क्रैक हो चुका है, तो समझ लीजिए कि आंवला अच्छे से पक चुका है। मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया है और स्ट्रेनर को बाहर निकाल लिया है। आंवले को मैंने ठंडा कर लिया है। आंवले को आप हाथ से थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो इसकी स्लाइस आसानी से निकल जाएगी। आंवले की स्लाइस को अलग करने के लिए हमें नाइफ़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसी तरह से हम सभी आंवले की स्लाइस को अलग कर लेंगे और इसके बीज को अलग कर देंगे। आप देख सकते हैं बीज को हमने अलग कर लिया है। अब हमें आंवले की स्लाइस में एक दिन की धूप लगानी है, जिससे आंवले के सभी मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, अचार थोड़ा जल्दी ख़राब ना हो। आप आंवले के अचार को बिना धूप लगाए भी बना सकते हैं, लेकिन आपको स्टोर करने के लिए फिर फ्रिज में रखना होगा। आप देख सकते हैं एक दिन की धूप मैंने इसमें लगा ली है। आंवले की स्लाइस अच्छे से सूख चुके हैं, इसके मॉइस्चर पूरे ख़त्म हो चुके हैं। इसी तरह से हमें आंवले को सुखाना है। इस तरह से आप आंवले का अचार बनाएंगे तो आप एक से दो हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं बिना फ्रिज के। मैं ले रही हूँ पचास ग्राम करीब हरी मिर्च, जिसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया है। आंवले के अचार में आपको पसंद हो तो हरी मिर्च ऐड करें, ना पसंद हो तो ना ऐड करें। क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अचार बनाने के लिए मैं ले रही हूँ कुछ मसाले। टू टेबल स्पून मैंने सौंफ लिया है, टू टेबल स्पून मैंने धनिया लिया है, वन टीस्पून मैंने जीरा लिया है, हाफ टी स्पून मैंने मेथी लिया है। इन सभी चीज़ों को हम बिल्कुल लो फ्लेम पर थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। इन्हें हमें गोल्डन रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद मैं इसमें वन टेबल स्पून पीली सरसों ऐड करूंगी। तो अब मैं फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और सभी चीज़ों को अच्छे से ठंडा होने के लिए रख दूंगी। सभी चीज़ें अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इसे मिक्सी के जार में ऐड करूँगी और हम मसाले को हम दरदरा पीस लेंगे। मसाले को दरदरा पीसने के बाद मैं इसमें बारह से पंद्रह लहसुन के कली ऐड करूंगी और सिर्फ एक बार मिक्सी को रोटेट करते हुए पीस लेंगे। मसाले को मैंने पीस लिया है, ये बिल्कुल दरदरे हैं, आप देख सकते हैं। अचार में मसाले हम इसी तरह से पीसेंगे, हमें मसाले को बहुत ज़्यादा फाइन नहीं पीसना है। अचार बनाने के लिए मैं ले रही हूँ एक पैन, जिसमें हाफ कप सरसों का तेल ऐड करूँगी। सरसों के तेल को मैं हाई फ्लेम पर धुआं निकलने तक गर्म कर लूँगी। मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी और तेल को ठंडा होने के लिए रख दूँगी। तेल हल्का सा ठंडा हो चुका है। अब मैं इसमें हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी। फिर मैं इसमें कटी हुई हरी मिर्च ऐड करूँगी। सरसों के तेल में अचार टेस्टी बनता है। आपको ना पसंद हो तो आपको जो भी तेल पसंद हो आप उसमें बना सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। फिर मैं इसमें सूखे हुए आंवले की स्लाइस को ऐड करूँगी। इसी तरह से मैं सभी आंवले की स्लाइस को ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें पिसे हुए मसाले ऐड करूँगी। अब मैं इसमें कुछ पिसे मसाले ऐड करूँगी। टू टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड करूँगी। वन टीस्पून मगरेल ऐड करूँगी। वन टेबल स्पून नमक ऐड करूँगी। इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर नहीं ऐड करूँगी। आपको पसंद हो तो आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें हरी मिर्च ऐड की है। अचार को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसी तरह से हम अचार को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आंवले के अचार में हमने तेल की क्वांटिटी को थोड़ा कम ऐड किया है। आपको तेल ज़्यादा पसंद हो तो आप तेल और भी ऐड कर सकते हैं। ये आंवले का इंस्टेंट अचार है, इसीलिए मैंने तेल के थोड़े क्वांटिटी को ऐड किया है। आंवले का हेल्थी अचार, इसको मैंने बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से बनाया है। सर्दी के मौसम में आप आंवले का अचार ज़रूर ट्राई करें। आंवले के इस हेल्थी अचार को आप दाल या सब्ज़ी के साथ साइड डिश के तौर पर टेस्ट कर सकते हैं। आंवले के इस अचार को आप एक से दो हफ़्ते तक बिना फ्रिज के स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको हमारे मेथड से आंवले के अचार की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. कल फिर मिलती हूँ एक दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।